हाई दोस्तो असलाम अलेकूम कैसे आप लोगों में आप नबील है कल रात में मैंने जो वीडियो बनाया आइफोन टेनार 38,000 में 40,000 में Amazon पे मिल रहा है आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने आपल लवर्स के लिए आइफोन जिनके ड्रीम का फोन था या जिनको लेना चाहते थे बहुत नए आइफोन को भी ले सकते और यह बहुत जादा प्रीमिम आइफोन से एक लाग रुपय के फोन यह आइफोन 10 जो है एक लाग रुपय का 64GB वेरिंट जैसे अभी आइफोन 11 प फटा फट से ताके आज रात में 29th of September में जब 12 बच जाएंगे जब 30 लग जाएगा 30 तरीक लग जाएगी उस टाइम पे ये डील जो है फ्लिपकाट में लाइब हो जाएगी तो दोनों में से कौन सी डील आपको लेना चाहिए यह यहाँ पर हमारा टॉपिक रहेगा इस व तो आगे जाएगे आँख बंद करके डील ले लीजिए क्योंके यह जो है किलर डील है लेकिन एंडोड उसर के लिए नहीं है क्योंकि एंडोड फोन के साथ जो है आपल वाच कंपैटिबल नहीं है वीडियो में आगे बढ़ने से जिनके पास पुराने आइफोन से उनके अच्छा ओफर बताता चलता हूं मैं आगे यहां पर जिनके पास पुराने आइफोन से जैसे आइफोन 5S, 6, 6 Plus वखरा इनके लिए बहुत ची डील है यहां पर जिनके डिस्प्ले टूड गए है उनको अगर अपना डिस्प्ले रिप्लेस करवाना है तो आपल स्टोर में आपल केर में जाएंगे बहुत महेंगा बढ़ता और बहार कहीं कराते तो डुब्लिकेट डिस्प्ले मिलने का चांस है तो यहां पर आपके पास आइफोन 5S है इन दोनों फोन्स का डिस्प्ले है और आपको वहां पर रिप्लेस करवाना है तो सारे कौश के साथ आपको प और 6 Plus वाला मॉडल है तो आपको इसका डिस्प्ले जो है 2100 रुपीज में बिल जाएगा अगर आपके पास आइफोन 7 वगरा का मॉडल है तो आपको इसका डिस्प्ले जो है 2500 रुपीज में पढ़ जाएगा अगर बड़ा वाला मॉडल है आइफोन 7 Plus तो इसका डिस्प्ल मांग सकते हैं और उनका डिस्प्ले रुटा कि अपना डिस्प्ले वापस लगवा के ले सकते हैं तो चले दोस्तों वापस अमने टॉपिक पर आते हैं आइफोन 10 और आइफोन 10R इसमें से कौन सा लेना चीए दोनों को कॉंसिडर करेंगे हम 40,000 रुपे मिल रहा है आइफोन 10R के अंदर आपको अलुमिनम देखने मिलता है अब stainless steel, aluminum अगर आप case में इस्तमाल करें तो तो आपको पता नहीं चलने वाला लेकिन अगर आप इन फोन्स को बिना case के इस्तमाल कर रहे है तो आइफोन 10 का जो डिजाइन है वो हाथ में आपको उसकी जो build quality है जादा premium लगेगी आईफोन 10R के मुखाबले आईफोन 10R भी काफी premium है लेकिन आईफोन 10 के सामने वो कम premium है और अगर looks की भी बात करें आपको पीछे का look जो है बहुत जादा important है और आप specially case के बिन अगर use करने वाले हैं फोंस को तो आईफोन 10R एक bulky phone है आईफोन 10 जो है उसके मुखाबले एक light phone है दोनों phones काफी heavy है क्योंकि premium material से बने हुए है heavy है काफी जादा phones यह दोनों लेकिन इसके अंदर जो आईफोन 10R है वो जादा heavy है display देखने मिलता है आईफोन 10R के अंदर आपको LCD display देखने मिलता है डिस्प्ले का resolution भी आईफोन 10R का iPhone 10 के मुकाबले कम है लेकिन side by side अगर आप देखेंगे आपको दोनों displays के अंदर जो है 3D touch वाले पूरे functions देखने मिलेंगे दोनों डिस्प्ले में यह 3D touch के मामले में कोई भी फरग नहीं रहने वाला बस display की quality है iPhone 10 का जो display है क्योंकि OLED है तो उसके black जादा deeper आपको देखने मिलेंगे और उसकी brightness जादा देखने मिलेंगे लेकिन बहुत लोग LCD भी प्रिफर करते है कि कुछ लोगों को जो है OLED पैनल्स की वज़े से या AMOLED पैनल्स की वज़े से headache हो सकता है तो यह totally आपकी choice में करता है दोनों display को आप side by side देख सकते हो अपने nearest apple store में जाके और फिर आप decision make कर सकते हो display की quality तो दोस्तो होगी अब display का size जो है ये भी इन दोनों के अंदर फरक है iPhone 10 का जो display है वो 5.8 inches का है one hand usage के जाधा अच्छा है और iPhone XR का display उससे थोड़ा बड़ा है उसका display का size है 6.1 inches अगर आप मेरी माने अगर मेरी choice कूचेंगे तो मैं बड़े display के लिए जाना लेकिन आप iPhone X का display की खुबसूरती आपको जाधा पसंद है तो फिर ये चीज जो है माने नहीं रखती लेकिन अगर सिफ display की size की बात करें तो मुझे जो iPhone XR का 6.1 inches वाला display है वो जाधा बेटर लगता है display के size के मामले में अगली चीज important चीज दोस्तो cameras है iPhone X के अंदर पीछ पोट्रेट फोटोग्राफी है उसके अंदर डिफरेंस ये है कि iPhone X का जो camera है वो objects का और जानवरों का भी पोट्रेट फोटोग्राफी कर सकता है iPhone XR नहीं कर सकता लेकिन जो portrait shots human के है इंसानों के portrait shots होते है जो हम सबसे जाधा लेते है उसमें अगर quality की बात करें जाधा अच उसकी मदद से iPhone X जो है वो portrait shots लेता है तो उसका जो portrait shot होता है वो थोड़ा narrow होता है portrait photographs को अगर side में रख दे दोस्तो तो बाकी मामले में iPhone XR के जो camera's front as well as rear ये iPhone X के मुखाबले बहतर है क्योंकि iPhone XR में आपको smart HDR मिलता है जाधा dynamic range मिलती है तो front and rear facing camera से आप जाधा बहतर photographs औ और वीडियो उसके मामले में जो audio record होता है जो video के अंदर audio record होता है वो iPhone XR के अंदर stereo record होता है जब कि iPhone X के अंदर वो audio होता है mono तो अगर आप vlogging हो आरा करना चाहते है या S-type के video बनाना चाहते है तो video के लिए आपको iPhone XR एक better option होगा iPhone X के मुकाबले तो दूर के objects के जो photo है वो iPhone X जो है iPhone XR के better ले सकता है क्योंकि उसमें optical zoom का आपको option मिलता है अगली चीज दोस्तो जो काफी important चीज है वो है battery life और charging की speed दोनों ही phones के अंदर आपको दोस्तो fast charging मिल जाती है दोनों फोन के box के अंदर आपको fast charger नहीं मिलेगा अलग से आपको खरीदना पड़ेगा या आप फिर आप wireless fast charging भी कर सकते हो wireless charger के साथ दोनों ही phones के अंदर तेकि जो battery capacity है दोस्तो आप इस पर आपको decide करना है कि आपके लिए कितनी साथ important है iPhone XR की जो battery capacity है या जो battery backup और वो देता है आपको वो iPhone X के मुकाबले at least 30 to 40% जाधा battery backup आपको देगा iPhone XR ये अलग बात है आपक clear winner दोस्ता अगला जो difference है इन दोनों फोन के अंदर ये अगला point of discussion है वो processor and RAM है पहले बात कते है RAM की दोनों फोन के अंदर आपको 3GB का RAM देखने मिलता है तो दोनों फोन का multitasking performance है वो similar है Android के RAM से compare मत करना ये iPhone है iOS system पे चलता है 3GB का RAM more than enough है काफी अच्छा आपको smooth performance देखने को मिलेगा लेकिन यह भी जो difference है वो processor का difference है एक में आता है A12 chipset जो है iPhone XR में और iPhone X में आता है उससे एक साल पुराना chipset जो है A11 A11 और A12 दोनों ही बहुत सदा powerful chipset है और 99% या 95% of the users के सारे performance की जो needs है चाहे हो PUBG खेलना हो वीडियो rendering हो या कोई भी task हो वो दोनों ही processors जो है बड़े आराम से कर सकते है लेकिन जब बात आती है दोस्तों sheer performance की आपको हर चीज़ एकदम super fast चाहिए एक एक second का फरक आपके लि अगली बात है दोस्तों performance और gaming की जैसे मैंने आपको processor के बारे में बता है यहां पे भी वही चीज़ अपला होती है performance gaming दोनों के अंदर बराबर ही रहेगा आपके needs जितने भी है iPhone X, iPhone XR दोनों ही पूरे कर पाएंगे लेकिन performance बहुत ज़दा important है तो iPhone XR के लिए जाए gaming performance भी दोनों का बहुत अधा similar है दोनों के अंदर आपको stereo speakers का sound मिलता है तो gaming में भी आपको काफी मज़ा आएगा अगली चीज़ जो point of discussion है दोस्तों वो है OS operating system and software updates यह दोनों चीज़ काफी important है और iPhones जो है इसके मामल में king होते है सारे iPhones iPhone SE से लेके iPhone 6S से लेके आज के generation का जो प्रो Pro Max है सारे iPhones एक ही iOS system पे चलते है जो है iOS 13 अभी चल रहा है और इसके बाद भी आने वाले सालों में इन आपडेट आएंगे तो iPhone XR और iPhone X दोनों में same operating system है और दोनों को जो है update cycle भी 5-5 साल का मिलने वाला है iPhone X आज के डम में 2 साल पुराना phone है iPhone XR आज के डम में 1 साल पुरान आते रहेंगे शायद तब तक आप इन phones को इस्तबाल भी ना करें अगली चीज है waterproofing दोनों फोन IP67 dust and water resistant है तो दोनों में आपको similar dust and water resistance मिल रहा है लेकिन इन दोनों फोन को आपको पानी में लेगा कूदना नहीं है डुबाना नहीं क्योंकि किसी भी iPhone के उपर आपको water damage की warranty नहीं मिलती तो dust and water resistance होने के बावजूद इन phones को आप बानी में ना डुबाय तो ही बैतर होगा दोस्तों अभी तर हमने काफी सारे points इसमें आपने थोड़ा दिल बना लिया होगा है कौन सा लेना है कौन सा ने लेना है अगर अभी भी आप confused है तो अभी जो दो points में बताने पर्चेस कर सकते हो Amazon और Flipkart से यह पर value for money अगर आप देखते हो तो यह depend करता है यह सारे points जो मैंने आपको बताया उसके उपर अगर आपके लिए डिस्पले का size जाधा important है अगर आपके लिए performance जाधा important है अगर आपके लिए camera की quality particular things के अंदर जाधा important है तो आपको iPhone XR के ल tax है यह जाधा important है और अगर आपके लिए premium build quality जाधा important है तो आपके लिए iPhone X जाधा suitable है तो यहापे value for money कौन सा है आपके लिए यह आपको decide करना पड़ेगा लेकिन last जो point है दोस्तों वह काफी important है यह दोनों जो phone models है यह online websites के उपर available है जो कि है Amazon और Flipkart इन दोनों के अंदर अगर आप मुझे पूछेंगे तो Amazon is much better than Flipkart यानि कि iPhone XR buy करना Amazon is safer than buying iPhone X from Flipkart क्योंकि ऐसे experiences दोनों websites पे हुए है कि कुछ गलत चीज़े आ गई है लेकिन यहापे जो iPhone X Flipkart पे मिल रहा है तो पिछले दिनों मुझे एक बंदे ने बताया था कि उसने एक iPhone खरीदा था Flipkart से iPhone XR खरीदा था और उसके उपर जो है जब उसने online चेक किया तो उसकी warranty थी expired उसको कोई warranty नहीं मिली उसका SIM card नहीं चल रहा था Apple वाले उसकी मदद नहीं कर रहे तो यह सारी चीज़े आपको सोच के रहना है और इस मामले में अगर वो Amazon पे से खरीदा होता तो Amazon वाला definitely उसकी अगर आप किसी भी website से दोनों website में किसी से भी आप खरीदते है आपको original प्रोड़क्त तो मिलेगा लेकिन जब प्रोड़क्त आप ले लेते हो तो उसके बाद आपको करना है वो भी में बता देता हूँ iPhone की जो warranty होती है दोस्तो वो build date से शुरू नहीं होती iPhone को जब आप activate करेंगे पहली बार जब उसको on करेंगे उसको internet से correct करेंगे उसकी warranty वहाँ से शुरू हो जाती है एपल के सर्वर पे यह जो warranty शुरू हो जाती है दोस्तो यह Apple के website पे दिखाई देती है इसको आपको check करना है यहाँ पे अपने phone का serial number डालना है about में जाएंगे phone के या phone के box पे आपको serial number देखने मिलता है यह serial number डालके वहाँ पे आपको check कर लेना है अगर वहाँ पे warranty आपको दिखा रहा है तो अच्छी बात है otherwise immediately आप Flipkart के customer care को या Amazon के customer care में contact कीजिए और अगर वो लोग आपकी बात नहीं सुनते then you should go to consumer court मेरे इसाफ से दोस्तो Amazon वाली जो deal है वो बेटर रहेगी क्योंकि Flipkart की जो आज रात में deal आने वाली है मुझे नहीं लगता कि 15-20 मिनट या आदे घंटे से जादा वो phone जो है iPhone 10 वहाँ पे live रहेगा Flipkart वाला बता देगा कि हमने उसको out of stock कर दि तो मेरे इसाफ से आपको Amazon वाले रास्ते पे जाना चाहिए आप iPhone 10 भी ले सकते हो iPhone 10 is very good device और बहुत ज़्यादा premium है और आपका शोग जो है तोड़ा show of पाला वो भी पुरा हो जाएगा लेकिन Flipkart का जो strategy है मुझे नहीं लगता कि जादा देर तक ये जो है iPhone 10 stock में रहेगा तो दोस्तो आपको जहां कहीं से भी purchase करना है लिंक नीचे description box में पहले comment में भी दे दूँगा वहाँ से जाके click करके Amazon Flipkart पे दोनों पे check out कर सकते हो Flipkart पे sales शुरूने वाली आज रात 12 बजे से और Amazon पे already live है Amazon से अभी भी जाके iPhone 10R खरीच सकते हो उमीद करता दोस्तो आपका जो problem है iPhone 10 versus iPhone 10R का दोनों सेम price पे available है उसको मैंने solve कर दिया होंगा आप लोग क्या लेने वाले है क्या आपका decision है क्या ले चुके क्या लेने वाले है उसके बारे में नीचे comment section में लिखके मुझे बताईए और दुसरों लोग में मदद कीजिए उमीद करता दोस्तों आपको आज का वीडियो पसने आपको पसने आपको लाइक और शेयर आपको अबसक्राब दुके लुजद बाए